Hi everyone, welcome to Abhilasha kitchen. और आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ
tomato rice की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो राइस, tomato rice बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए चावल। तो मैंने यहाँ पे चावल लिया है, जिसे धो लिया है और इसे साइड रख दूँगी ताकि जितनी देर में सब्जी वगैरह काटूँ उतनी देर में ये सोख होता रहे। और मैंने रेगुलर चावल इस्तेमाल किया है, अगर आप चाहे तो बासमती राइस भी ले सकते हैं। अब यहाँ पे मैं कुछ सब्जियाँ ली हूँ। तो tomato rice है तो इसमें टोमेटो की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रहती है। तो मैंने चार टोमेटो लिया है, दो आलू लिए हैं, कुछ लहसुन, प्याज और करी पत्ता, और ये कुछ खड़े मसाले हैं जिसका हम तड़का लगाएंगे, जैसे कि जीरा, दालचीनी, लौंग, इलायची और जो भी चीज़ें हैं आपके पास खड़े मसाले में आप वो ले सकते हैं। तो बस अब सारी सब्जियों को पहले मैं धो के काट लेती हूँ। यहाँ गैस पर मैंने चढ़ा दिया है कुकर। कुकर में सबसे पहले ऑयल डालेंगे। तो तेल जो है रिफाइंड ऑयल ले रही हूँ और ये थोड़ा सा मैंने जितना मतलब सब्जी बनाते हैं ना उससे थोड़ी सी ज़्यादा क्वांटिटी में ली है। और इसमें मैं एक चम्मच जो है घी भी डाल दूँगी, इससे ना खुशबू काफ़ी अच्छी आती है। बल्कि ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहे तो डाल सकते हैं, आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। जैसे ही मेरा तेल और घी गर्म हो गया तो इसमें सारे खड़े मसाले हम डाल देंगे। खड़े मसाले को तड़कने देंगे, जलाना नहीं है मेक श्योर, क्योंकि ये अगर जल जाएगा ना तो आपका पूरा राइस ही बर्बाद हो जाएगा, तो वो नहीं करना। उसके बाद जो लहसुन काट के रखे थे बारीक, वो भी इसमें डाल देंगे। इसको बस दस से बीस सेकंड के लिए हमें सौटे करना है लहसुन को, ताकि लहसुन की जो बहुत तेज़ स्मेल होती है ना वो ख़त्म हो जाए। उसके बाद अब मैं इसमें डाल दूँगी करी पत्ता। करी पत्ता इसीलिए क्योंकि tomato rice इन जनरल जो है ना साउथ इंडिया में खाया जाता है, और साउथ इंडिया में मतलब जो साउथ इंडिया का जो खाना होता है उसके हर एक फूड में आप देखोगे कि उसमें करी पत्ता ज़रूर रहता है, तो इससे ना काफ़ी ऑथेंटिक टेस्ट आता है। और करी पत्ता जैसे ही हल्का सा तड़क गया, इसमें मैंने बारीक कटे हुए प्याज भी डाल दिए हैं। अब प्याज डालने के बाद हमें इसे एक मिनट के लिए सौटे करना है, ज़्यादा देर नहीं। ये जो राइस है बनाने की रेसिपी है ना, ये बहुत ही ज़्यादा आसान है और ज़्यादा समय भी नहीं लगता है। एक मिनट के बाद अब इसमें मैंने आलू डाल दिया है जो मैंने काट के रखे थे। आलू का शेप थोड़ा सा बड़े बड़े साइज़ का रखा है क्यूब शेप में, और इसे भी एक मिनट के लिए ही हमें सौटे करना है। सारी चीज़ें जो भी हम डाल रहे हैं ना मसाले, आई मीन सब्जियां, उन सबको हमें एक एक मिनट सौटे करना है, क्योंकि वैसे भी इसे पकने के लिए हम स्टीम देने ही वाले हैं, तो बहुत ज़्यादा नहीं। एक मिनट के बाद जो है अब मैं इसमें बारीक कटे हुए जो मैंने ये टमाटर काट के रखे थे वो भी इसमें हम डाल देंगे। टमाटर डालने के बाद एक बार चला लेना है। उसके बाद अब मैं इसमें मसाले डाल, तो इसे मैंने एक मिनट के लिए टमाटर को सारे सब्जियों के साथ में सौटे करने के बाद अब इसमें हमें सारे मसाले जो हमें डालना है, ज़्यादा मसालों की ज़रूरत नहीं है, रेगुलर मसाला डालेंगे, जैसे कि हल्दी पाउडर हो गया एक टीस्पून, एक टीस्पून मिर्ची का पाउडर डाल देंगे और इसमें मैं डाल रही हूँ टेस्ट के लिए बिरयानी मसाला, ठीक है। तो ये अगर आपके पास है तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद वन टीस्पून मैंने डाल दिया है यहाँ पे गरम मसाला। उसका सारी चीज़ों को, मसालों को जो है इन सब्जियों में डालकर हमें दो मिनट के लिए भूनना है, क्योंकि मसाला जब भुन जाएगा तो ज़्यादा अच्छा आएगा। क्योंकि इसके बाद नेक्स्ट तो अब इसमें पानी डाल देंगे, उसके बाद ये नहीं भून पाएगा, तो इसीलिए मसाला भूनना ज़्यादा ज़रूरी है। तो दो मिनट तो आप ज़रूर मसाला को भूनिए और मेक श्योर कि कलछी चलाते रहे, नहीं तो मसाला लग जाएगा, क्योंकि ये सारा प्रोसेस जो हो रहा है ये तेज़ आंच पर हो रहा है, तो इसमें ना नीचे मसाले लगने के भी डर रहते हैं, तो ये आप ध्यान रखना है कि जले नहीं। उसके बाद जो ये चावल हमने धो के रखा था वो भी इसमें अब हम डाल देंगे, ठीक है। ये मसाला के साथ में जब चावल जाता है ना तो मतलब अच्छा एक टेस्ट आता है। वैसे बहुत लोग पानी के साथ में भी डायरेक्ट डाल देते हैं सिर्फ उबालने के लिए, लेकिन मैं क्या करती हूँ ना, इन मसाले और इसके साथ में ही डालती हूँ, जिससे क्या होता है ना कि थोड़ा सा ना बड़ी अच्छी सौंधी सौंधी सी खुशबू आती है। और स्वाद के अनुसार मैंने यहाँ पे डाल दिया है नमक। उसके बाद कलछी चला लेंगे ताकि सारा मसाला, सब्जी और चावल सब एक दूसरे में अच्छे से घुल मिल जाए। उसके बाद हमें एक से डेढ़ मिनट के लिए वेट करना है, ज़्यादा देर नहीं, सिर्फ एक से डेढ़ मिनट के लिए। इससे क्या होगा ना कि काफ़ी अच्छा, एक तो आपका चावल खिला खिला बनेगा और टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आता है। एक डेढ़ मिनट के बाद वापस से एक बार मैंने चला लिया है, साथ ही साथ जो साइड वाइड में चावल लगा हुआ है उन सबको आप निकाल लो, नहीं तो वो चिपक जाएगा और वेस्ट हो जाएगा। उसके बाद जितना आपने राइस लिया, जैसे मैंने यहाँ पे one and half glass rice लिया है तो तीन गिलास पानी लिया है, ठीक है। तो जितना भी आप चावल ले रहे हैं उसका डबल आप पानी ले लो। साथ ही साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि आप कौन से क्वालिटी का चावल ले रहे हो। तो जो मेरा चावल है जो रेगुलर यूज़ करते हैं उसमें हमेशा ऐसा ही होता है कि जितना चावल होता है उसकी डबल क्वांटिटी में पानी डालती हूँ, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे डबल डाला है, सब्जी के लिए अलग से पानी नहीं डाला है। अच्छी तरीके से कलछी को हमें चला लेना है। उसके बाद कर देंगे कुकर को बंद। उसके बाद सिर्फ दो सीटी हमें इसे लगाना है। दो सीटी में हमारा चावल बनके हो जाएगा तैयार। तो आप देख सकते हो कि स्टीम भी निकल चुकी है और आप देख सकते हो कि चावल काफ़ी अच्छे से पक चुका है। Let's see कि कैसा बना है। तो आप अपने सामने में ही देखिए कि एकदम खिला खिला सा और काफ़ी अच्छा बना है। मसाले भी काफ़ी अच्छी तरीके से घुल मिल गए हैं। तो इसे बस परोसिए और इसे रायते के साथ में, पापड़ के साथ में, मतलब अचार के साथ में, जैसे भी आपको पसंद है खा सकते हैं। आप चाहे तो ऊपर से घी भी डाल सकते हो, मैंने नहीं डाला है। तो काफ़ी अच्छी शॉर्टकट तरीका और हेल्दी भी है, बच्चों को भी बहुत पसंद आने वाला है। तो एक बार इस रेसिपी को आप ट्राई ज़रूर कीजिए।
तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और ऐसे ही और भी आसान और अमेजिंग रेसिपीज देखना चाहते हैं तो Abhilasha Kitchen को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching, bye.